देखिए, आपको समझना चाहिए, यंत्र शब्द का आपके लिए क्या अर्थ है? यंत्र, एक मशीन, ये एक मशीन या एक आउजार है, आउजारों की शक्ती नहीं, इनसान को इस धर्ती पर सबसे शक्तशाली बनाया है, अगर हमें आउजारों का इस्तेमाल करना ना आता, तो शायद चीटियों का एक जुन्ड हमारे उपर हावी हो जाता, ये एक सच्चाई ही है, अगर आपको ओजारों का इस्तेमाल करना ना आता हो, तो बागों की जरूरत ही नहीं है, उनकी आज सुरक्षा करनी पड़ रही है, क्योंकि इनसान ओजारों कर सकते हैं, लोगों के मन में हमेशा यही कलपना होती है, कि बाग मतलब काम खत्म, पर बागों को इनकम्स और इनसानों से बचाना पड़ रहे, क्योंकि हम आजारों का इस्तिमाल कर सकते हैं, बाग आजार का इस्तिमाल नहीं कर सकता, या फिर इस्तिमाल करना नहीं जानता, तो हमारे बनाये गए आजारों और मशीनों ने, हमें वो बनाया है जो हम हैं, और ये मशीने किस तरह की हैं मान लीजे, हम पेड़ों की तरह बने होते, एक ही जगा जमे होते, तो क्या हम साइकल बनाते? मैं पूछ रहा हूँ हमने जो भी किया है हर एक औजार और मशीन जो हमने बनाई है वो सिर्फ उसका एक विस्तार है जो हम पहले से ही कर सकते हैं जो आप यहां से नहीं देख सकते वो आप दूरबीन के त्वारा देख सकते हैं बहुत दूर तक एक औजार के बिना आप ऐसा नहीं कर पाते आप जिन देवी की बात कर रहे हैं उन्हें या ध्यान लिंग को जब मैं एक औजार कहता हूँ तो देवी भक्त कहेंगे सद्गुरु ऐसा मत कहिए देवी हमारी मा से भी बढ़ कर है आप उन्हें औजार नहीं कह सकते मैंने कहा ठीक है आपको ऐसी परिशानी है आप आश्रम आईए तीन दिन यहां रुकिए मैं आपको पाइपलाइन ठीक करने का काम दूँगा पाने, चर्खी, वगरे नहीं दूँगा आप अपने हाथों और अपने दातों का इस्तेमाल कीजिए तीन दिन में आप अपने आधे दात और उंगलियां खो देंगे तीन दिनों के बाद मेरे पास आईए मैं आपको स्पैनर दूँगा आप उस स्पैनर की पूजा करेंगे या नहीं एक औजार की यही शक्ती है तो आपको यह समझने की जरूरत है कि यह भगवान रहिद देश है लेकिन हमारे हाँ तीन करोड तीस लाख देवी देवता है क्योंकि हम भगवान को बनाने की तकनीक जानते हैं हमने ऐसे उर्जा रूप बनाने शुरू किये जो एक खास तरीके से काम करते है और हम ऐसे उर्जा रूप बना सकते हैं जो आपको एक व्यक्ती के रूप में पहचान सकते हैं हम सामान्य रूप बना सकते हैं जो सभी के लिए फाइदेमंद हो या हम एक खास रूप बना सकते हैं जो आपको एक व्यक्ति के रूप में पहचान सकें। आपने कुल देवताओं के बारे में सुना है। इसका मतलब है, उन्हें इस तरह तयार किया गया है कि वो आपके वन्ष को पहचानेंगे और आपके लिए सिर्फ तभी कारगर होंगे, जब आप उस वन्ष के होंगे, अगर आप कोई और हैं, तो ये आपके लिए कारगर नहीं होंगे। हम पूरी तरह उलज गए हैं और हम इसे अप ठीक से नहीं समझते। इसे आजकल ठीक से किया नहीं जाता, वो अलग बात है, पर मूल रूप से हम उन्हें बना सकते हैं। अरे, ये असली अंदभक्ती लगती है। देखिए, इस देश में कितनी ही चीजें हो चुकी हैं, लेकिन जब तक पश्चम उन्हें मान्यता नहीं देता, उन्हें सच नहीं माने जाता। क्या आपने रामानुजम के बारे में सुना हैं। रामानुजम ने सौ साल से थोड़ा पहले गणित के सिध्धान्थ लिखे थे। कोई भी पता नहीं लगा सका कि वो क्या है। 2010 में उन्हें पता चला कि उनके द्वारा लिखे गए कुछ सिध्धान्थ। ब्लैक होल्स के बारे में समझाते हैं। जब 1910 या 1908 में उन्होंने ये लिखे थे, तो वैग्यानिकों के बीच ब्लैक होल का कोई विचारी नहीं था, पर उन्होंने ब्लैक होल पर सिध्धान्थ बनाया था। वो अपने बिस्तर पर बैठे थे, यहां तक कि उनकी मृत्यु शया पर भी उनसे सिर्फ गणित बाहार आती रही। लोगों ने पूछा ये कहां से आ रहा है। उन्होंने का मेरी देवी, मैं बस देवी से प्रार्थना करता हूँ और ये ग्यान मुझे मिलने लगता है। अगर इन देवताओं को ठीक से प्रतिष्ठित किया गया है, अगर जरूरी विज्ञान का इस्तिमाल किया गया है, तो ये अस्तित्व तक ले जाने वाली खिड़किया है। आपको ये खास खिड़की खोल सकते हैं और विभिन आयामों में ब्रह्मान तक पहुंच सकते हैं तो जीवन के अलग-अलग पहलूओं के लिए हमने अलग-अलग तरह के औजार या मशीने बनाई हैं। इसलिए भारत में सभी देवताओं को यंत्र भी कहा जाता है। लेकिन फिर भक्ती आंदोलन आया। जब भक्ती आंदोलन आया, भक्ती या डिवोटी विज्ञान की परवा नहीं करते। उनकी भावना ही सब कुछ होती है। तो कोई भी जिसके पास पत्थर और छेनी थी, उसमें जरूरी विज्ञान के बिना अपनी खुद की चीज़े बनानी शुरू करती। इसलिए भक्ती आंदोलन की वज़े से सब बहुत अस्त व्यस्त हो गया। क्य अगर आप उनकी कहानिया सुनेंगे तो आप विश्वास नहीं करेंगे जो चीज़ें उनके साथ हो रही हैं क्योंकि ये एक शक्तिशाली उपकरण है। आपको बस इसका उपयोग करना सीखना है। उपयोग करना सीखने पर ये जबर्दस तरीके से काम करेगा। सबसे जीवित चलता फिरता मंदिर बना सकता हूं। अगर आप चाहें, एक जीवित इंसान की प्राण प्रतिष्ठा करना सबसे आसान है। लेकिन मनुष्यों के साथ समस्या ये है कि वो हर दो मिनिट में यू टर्न ले लेते हैं। इसलिए हम पत्थर और दूसरी चीज़ों को चुन रहे हैं, जो आपसे ज्यादा भरोसे मन्द है।